देखिए, मैं हूँ आज ईडीएमसी के हेडक्वार्टर में और हमारे साथ हैं पर्यावरण प्रबंधक समिति के अध्यक्ष वीर सिंह पंवार जी, जो कि दिलशाद गार्डन से निगम पार्षद भी हैं। आइए जानते हैं जिस तरीके से इन्होंने एक टेंडर जो है प्राइवेट कंपनी को दिया है कूड़ा उठाने के लिए। जो मेट्रो जो कंपनी आप कह रहे हो, वहाँ पे आपने टेंडर दिया है कूड़ा उठाने के लिए कि घर घर से वो कूड़ा उठाएगी कंपनी, तो क्या अब तक ऐसा हो रहा है, जा रही है वो कंपनी?
जी जी, पहले तो मैं पूरे देशवासियों को लोहड़ी की शुभकामनाएँ देता हूँ और आगे खिचड़ी संक्रांति आ रही है, पोंगल और घुघुतिया त्यौहार की उत्तरायणी मकरायणी की शुभकामनाएँ पूरे देशवासियों, क्षेत्रवासियों को देता हूँ।
सर आपको भी।
एम एस डब्ल्यू दो हज़ार सोलह के अनुरूप पर्यावरण मिनिस्ट्री का आदेश था कि कोई भी निगम हो उसको कूड़ा प्रबंधन करना है और उस कूड़ा प्रबंधन के लिए ज़मीन पर कूड़ा कहीं ना दिखे, मशीन टू मशीन वैज्ञानिक तरीके से कूड़े का निस्तारण हो, उसके लिए हमने आ, ये कूड़ा निस्तारण के लिए मेट्रो वेस्ट कंपनी को हमने नौ साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिया।
हम्म। हम्म।
वो घर घर जाके डोर बेल बजा करके और घर से गीला और सूखा कूड़ा अलग अलग लाएंगे, जो स्ट्रीट स्वीपिंग होगी वो कूड़ा लाएंगे और वो कूड़ा जो गीला कूड़ा है वो हमारे खाद प्लांट पे जाएगा और जो सूखा है वो एस साइट पे जा कर के कंपैक्ट होकर के और वहाँ पर वेस्ट एनर्जी को जाएगा जो सूखा कूड़ा हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि इसकी जो भावना यह है कि <clears throat> जो हमारी एस साइट है गाजीपुर में 145 और 50 मीटर ऊंची है, कई बार हादसे हो चुके हैं, आग भी लगती है, क्योंकि अल्टरनेटिव साइट कोई अभी तक हमें मिल नहीं, जहां अगर मिली थी तो लोकल रेजिडेंट के प्रोटेस्ट के कारण से वहाँ हम एक घर बैग नहीं डाल पा रहे थे।
हम्म।
इसलिए इसको पहाड़ को कम करना, इसको जीरो करना, सुंदर पार्क बनाना ईडीएमसी का बहुत बड़ी प्रोजेक्ट है। और जो ये घर घर से कूड़ा उठाने मेट्रो वेस्ट जो करेगी, ये जितने भी ढलाव घर हमारे हैं वो ढलाव घर जीरो होंगे, कूड़ा ज़मीन पे नहीं होगा, गाड़ी टू गाड़ी जाएगा, वैज्ञानिक तरीके से होगा, उसका सेग्रीगेशन कूड़ा घरों से उठाएंगे और सेग्रीगेटेड कूड़ा उससे कम से कम पचास और साठ आइटम जो घरों से लोगों का गोल्ड निकलता है, सेग्रीगेटेड कूड़ा हो करके और उसका भी आ, उससे भी कोई आर्थिक लाभ हो सकता है और जो उसे पैसा मिलेगा, उसको सेग्रीगेटेड कूड़े से जो पैसा मिलेगा वो कंपनी ईडीएमसी के एस्क्रो अकाउंट में डालेगी।
हम्म। हम्म।
तो एक बहुत बड़ी प्रोजेक्ट है। आ, हमारे अधिकारियों ने, हमारे नेता सदन जी ने, हमारे मेयर स्टैंडिंग कमेटी पार्टी ने डिसाइड किया कि अगर हमने ईडीएमसी को स्वच्छ और साफ बनाना है तो वैज्ञानिक तरीके से हमें कुछ काम करना पड़ेगा।
आपने प्राइवेट ही कंपनी क्यों चुनी सर की?
हमने ओपनली टेंडर किया था तो ग्लोबल टेंडर होता है, ओपनली टेंडर था, जिसकी सबसे लोएस्ट प्राइस हमें मिली है, उसको हमने दिया है। तो इसमें कुछ है नहीं कि क्योंकि सरकारी कंपनियाँ तो कोई ऐसी है नहीं, प्राइवेट ही लोग और बिजनेसमैन ही इसको करते हैं और जिसका लोएस्ट टेंडर था उनको हमने दिया।
अच्छा सर, जिस तरीके से अभी जो एमसीडी के जितने भी कर्मचारी हैं, जैसे डॉक्टर हो गए और भी हैं, टीचर्स हो गए स्कूल में, उनकी जो तनख्वाह है वो आ नहीं पा रही है, इसके लिए क्या कर रहे हैं आप लोग?
मुझे बड़ा दुख है जो प्रश्न आपने उठाया, आपने मेरे के जो घाव को कुरेदा है। कोरोना काल में पिछले साल मार्च से लेकर के और लगातार हमारे डॉक्टर, हमारे पैरामेडिकल स्टाफ, हमारे डेंगू चिकनगुनिया हमारे रोकने के लिए हमारे डीवीसी कर्मचारी, स्वास्थ्य कर्मचारी, पर्यावरण सहायक, मेंटेनेंस डिपार्टमेंट लगे सभी कार्यकर्ता, जितने कर्मचारी हमारे हैं, वो लगातार इस कोरोना काल में अपनी जान को खेल करके और उन्होंने दिल्ली के नागरिकों को बचाया, ईडीएमसी के लोगों को बचाया। क्योंकि ईडीएमसी आपको पता है दो हज़ार तेरह में ट्रिप्लिकेशन होने के बाद हमेशा हमें फाइनेंस क्राइसिस रही है, हमारे पास कोई आय का साधन कुछ है नहीं, क्योंकि सबसे डेंस पॉपुलेशन कोई है तो हमारे ईडीएमसी में है और वहाँ कच्ची कॉलोनी हाउस टैक्स का भी कोई बहुत ज़्यादा रेवेन्यू हमें मिलता नहीं, दूसरा कोई रेवेन्यू का साधन नहीं है। साधन ना होने के बावजूद भी हम किसी तरह से अपना काम चला रहे थे, लेकिन कोरोना काल में जो हमारा काम था वो दुगना बढ़ा है और कर्मचारियों को सैलरी नहीं दे पा रहे हैं। और जो ये पैसा आना था ये दिल्ली सरकार ने हमें देना है पैसा, क्योंकि कोई भी निगम चलती है वहाँ की राज्य सरकार उसको मदद करती है, उसके बच्चे हम, सरकार हमारी बाप माई बाप होती है और हम जो होते हैं पचहत्तर परसेंट काम निगम करते हैं और पच्चीस परसेंट काम सरकार, दिल्ली सरकार या कोई भी सरकार जो उस समय एग्जिस्टिंग सरकार है वो करती है। क्योंकि दिल्ली में एक ऐसे आम आदमी पार्टी की सरकार आई है जो दिल्ली को सिंगापुर बना रहे थे। खुद तो इनके पास संसाधन सारा ईडीएमसी करता, अपने पास तो कुछ नहीं, ईडीएमसी सारे काम करती है, चाहे पॉल्यूशन पर्यावरण रोकने से लेकर के, प्रबंधन से लेकर के, सफाई से लेकर के, बेसिक हेल्थ से लेकर बेसिक एजुकेशन लेकर के, डेथ एंड बर्थ लेकर के सारा हम काम करते हैं। पचहत्तर परसेंट काम हम करते हैं और तेरह हज़ार करोड़ रुपया करीब हमारा दिल्ली सरकार के ऊपर बनता है, जो हमारा शेयर है, जो उन्होंने हमें देना है। Fourth, third, fourth, fifth commission की इन्हीं के कमीशन बैठाया, उस कमीशन के अनुसार हमें पैसा मिलना है और ये पैसा रिलीज नहीं कर रहे हैं। वहाँ
क्यों नहीं कर रहे, क्या कारण क्या है?
सब राजनीतिक कारण है ये। ईडीएमसी में तीन बार लगातार ये पूर्वी दिल्ली की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर सरकार बनाने का मौका दिया और उनको लगता है कि काम भारतीय जनता पार्टी का पार्षद, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, पार्टी की पॉलिसी ही काम करती है, इसलिए मैं चुन के भेजा। अब उनको निगम में आना है, अगले साल चुनाव है बाईस में, तो इस तरह से एक माहौल बना के चलो कि ईडीएमसी तो भ्रष्ट है, भ्रष्ट है, पार्षद भ्रष्ट है। हमें आज मैं बता रहा हूँ आपके सामने चार साल होंगे, एक रुपये हमें फंड नहीं मिला।
इनके विधायक को दो करोड़ था, दस करोड़ कर दिया। हमारा सारा फंड जो हमारे मिलना था वो फंड अपने विधायक को दे दिया। विधायक अपनी मनमर्जी से उस पैसे का दुरुपयोग कर रहा है, जहाँ काम नहीं होना काम करा रहा है। तो हमारा जो फंड मिलना है हमें दिल्ली सरकार ने देना है और दिल्ली सरकार के अंडर ही हम काम करते हैं, दिल्ली सरकार सारे काम करते हैं हम। तो इसलिए तो मेरे विनम्र आग्रह है, आप जैसे पत्रकार से भी मेरा विनम्र आग्रह है और जो मेरे को देख रहे हैं सुन रहे हैं, तेरह हज़ार करोड़ रुपया दिल्ली सरकार ने हमें देना है, अनेक बहाना बना के नहीं देने और पैसा देने के बजाय उल्टा हम पर चौबीस सौ करोड़ रुपए का घोटाले का आरोप लगा रहे हैं।
अच्छा सर, चलिए ये तो बात हो गई कि राजनीतिक कारण की वजह से कहीं ना कहीं ये समस्या जो है उत्पन्न हो रही है, पार्टी है एक दूसरे का विरोध करेगी, लेकिन जन जो कर्मचारी हैं उनसे क्यों दुश्मनी निकाली जा रही है, उनके साथ इस तरीके का व्यवहार क्यों किया जा रहा है?
इसीलिए हम तेरह दिन तक सरदे मेयर, तीनों मेयर, हमारे टोटल नेता और उसमें से बारह महिला पार्षद थी, वहाँ पर बैठे तेरह दिन तक। कड़ाके की सर्दी में उन दिनों में माइनस वन डिग्री सेंटीग्रेड था, ओपन आसमान के नीचे इन कर्मचारियों के लिए बैठे थे कि आप हमारा तेरह हज़ार रुपये करोड़ दो, हम उन कर्मचारियों के एरर देंगे। कई लोग कैंसर से पीड़ित हैं बेचारे, कई परिवार में बीमार हैं बेचारे जिनको पैसे जाना है, खाने के पैसे नहीं हैं। कुछ ऐसे लोग हैं तेरह हज़ार रुपये कुल तनख्वाह लेते हैं और तीन तीन महीने उनको तनख्वाह लीजिए, क्या उनकी हालत हो रही होंगी।
एक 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 व्यक्ति को मैंने देखा था कि उसने जो है अपनी स्कूल में पढ़ाता था वो एमसीडी के, उसने वहाँ से छोड़ करके ठेली लगाने लगा।
वो मेरे संज्ञान में है नहीं, ऐसा कहीं पर वो भाव होगा जरूर नेचुरली। आज आजीविका आजीविका चलाने के लिए कुछ ना कुछ पढ़ना पड़ेगा।
क्योंकि उसके उसको पैसा नहीं आ रहा था तो उसका
लेकिन खैर ईडीएमसी की ऐसी हालत नहीं है, शायद हमारे यहाँ की वो खबर नहीं है, आपके पास खबर आएगी तो ठीक है। मेरा मानना यह है कि जब हमारे सरदेव मेयर वहाँ पर बैठे हुए हैं, आप मिलने तक भी नहीं आए। एक, एक, एक जो बाप है, बाप का क्या फ़र्ज बनता है, आ करके हमारी बात सुने, नहीं देना पैसा मत दें, एक बार आके सामने बोल दें आपका पैसा नहीं बनता है, नहीं देना तो ठीक है, फिर हम देखेंगे क्या करना है, कोई और भी सोर्स करेंगे। लेकिन आप खाली बदनाम करेंगे, पैसा नहीं देंगे, राजनीति करेंगे, आगे जाके निगम में हम आएंगे, निगम को बहुत स्वच्छ बनाएंगे। अरे आप दिल्ली सरकार को संभालो, आप हमारा पैसा दे दो तेरह हज़ार करोड़ रुपया, हम इनका तनख्वाह देंगे कर्मचारियों की। एक डॉक्टर, मैं अपनी एक बात करूँ, स्वामी दयानंद हॉस्पिटल मेरे वार्ड में आता है, कोरोना काल में पाँच हज़ार छः हज़ार ओ पी डी हमारा डॉक्टर देख रहे हैं वहाँ पर।
हम्म। हम्म।
आपका जी टी बी राजीव गांधी बंद है, सारा लोड मेरे हॉस्पिटल था, दिन रात दो दो शिफ्ट हमने काम डॉक्टरों से काम कराया, नर्सों से काम कराया, और से काम कराया।
जी।
मेरी गायनी वार्ड में आज सत्तर सत्तर बच्चा एक दिन एक नाइट में पैदा हो रहे हैं। मेरी डॉक्टर चारों पाँच और छः दस शिफ्ट लगा रही हैं, तब जाके वहाँ पर इस तरह से, और कोई एक भी केस गलत नहीं हुआ। क्या हमें शर्म नहीं आ रही थोड़ा सा उनकी तनख्वाह हम दें, उनको भी, उनके तो बाल बच्चे हैं। इसलिए मेरे तो विनम्र आग्रह है, आप पत्रकारों से मेरा आग्रह है कि आप इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा बैठाएं और पूछे भी उनसे क्वेश्चन कि तेरह हज़ार करोड़ रुपया ई डी एम सी का क्यों दे रहे हैं। और मैं एक जिम्मेदार यहाँ पर बैठा हूँ क्योंकि डैम्स पर्यावरण प्रबंधन समिति मेरे पास है। जब यहाँ पर कर्मचारी मेरे पास आते हैं मेरे को खुद रोना आता है, मैं शर्म लगती है कि मैं इस कुर्सी पे बैठा हूँ और इनकी तनख्वाह नहीं दे पा रहा हूँ। इसलिए मैं माननीय केजरीवाल जी से आग्रह करता हूँ कि आप इस हठधर्मिता को छोड़ें।
मिल करके काम करें। बेसिकली सिंगापुर बनाना है तो बिना ईडीएमसी के, बिना कमेटियों के आप इसको सिंगापुर नहीं बना सकते हैं। आप इसलिए बहुत ज़्यादा इतना ना करें हमें जा कर के कि मजबूरन कूड़ा जगह जगह रोड में पड़ा रहे।
बिल्कुल, बिना सहयोग के कुछ भी जो तरक्की होती है, विकास होता है, वो नहीं हो सकता।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। राज्य सरकार का सहयोग ईडीएमसी पूरा कर रही है। आपने देखा पॉल्यूशन काल में हमारी दस स्प्रे पैंत छत्तीस स्प्रिंकल मशीनें रोडों पे चली, स्मोक गन हमने लगाई। आपने क्या लगाई? हमारे पास संसाधन थे, हमने संसाधन को बचा के रखा हुआ है। हमारे इंजीनियरों की सोच है, उन्होंने करा तभी तो पर, ये संतुलित होता है पर्यावरण। तो मेरा तो आग्रह, विनम्र आग्रह, हाथ जोड़ के विनती है माननीय केजरीवाल जी से, मुख्यमंत्री से, आप हमारे भी मुख्यमंत्री हैं, जिनको तनख्वाह देनी उनके भी मुख्यमंत्री हैं आप। और बिल्कुल जो आम आदमी, वो आम हैं, बिल्कुल गरीब आदमी हैं, जो बहुत गरीब हैं, जो तनख्वाह लेके अपना गुजारा करते हैं, वो लोग हैं, उनसे बैर मत लो, आप उनकी तनख्वाह दो।
बहुत शुक्रिया अंकल हमसे बातचीत करने के लिए khoj khabar पे।
धन्यवाद धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ वीर सिंह पंवार जी, जो कि पर्यावरण प्रबंधक सेवा समिति के अध्यक्ष हैं। इन्होंने यही बोला कि जब तक दिल्ली सरकार जो है इनको फंड नहीं देगी तो आगे ये आग, जो भी कर्मचारी हैं उनको कैसे तनख्वाह दे पाएंगे। तो सरकार को कहीं ना कहीं सोचना चाहिए और समस्या को मिलजुल कर हल करना चाहिए। तो आप लोग khoj khabar को देखते रहिए, khoj khabar को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।